नमस्कार दोस्तों, आपका आपकी फूडी किचन में स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए डोमिनोज स्टाइल pizza paratha, जिसे हम घर पे बहुत ही आसानी से बना लेते हैं और ये बच्चों को काफ़ी पसंद आएगा। तो देर किस बात की, चलो शुरू करते हैं pizza paratha की रेसिपी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल में 1 कप मैदा लेंगे और 1 कप गेहूं का आटा लेंगे। आप चाहे तो इसे मैदा या गेहूं के आटे किसी एक से भी बना सकते हैं। हम इसे बिल्कुल डोमिनोज जैसा बना रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पे मैदा और आटे दोनों का प्रयोग किया है। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक और 1 चम्मच ऑयल डालेंगे और सबको अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद हम गुनगुने पानी की सहायता से इसका एक हार्ड डो बनाकर तैयार कर लेंगे, जिसे हम 5 से 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। 5 से 10 मिनट के बाद देखेंगे हमारा आटा स्मूथ हो चुका है। हम इसे दोबारा से 1-2 बार मसल लेंगे, जिससे कि हमारा और अच्छे से स्मूथ हो जाए। अब हम इसके 2 पेड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम चकला बेलन की सहायता से दोनों गोलों को रोटी की तरह गोल बेल लेंगे। जब हमारी रोटियां बेल जाएंगी तो हम एक रोटी लेंगे, जिसके ऊपर हम Pizza Sauce लगाएंगे। आप चाहे तो यहाँ पर शेजवान सॉस भी लगा सकते हैं। इसके बाद हम इसके ऊपर चीज़ रख देंगे। आपके पास जो भी चीज़ हो वह यहाँ पर लगाएं। अब हम इसके ऊपर अपनी पसंद की सब्जियाँ लगाएंगे। यहाँ मैंने Capsicum, Onion और कॉर्न का प्रयोग किया है। आप अपनी पसंद की सब्जियाँ लगा सकते हैं। और इसके बाद हम ऊपर से और चीज़ डाल देंगे, जिससे कि हमारा pizza बिल्कुल डोमिनोज जैसा बनेगा। यहाँ मैंने मोज़रेला चीज़ का प्रयोग किया है। अब हमने जो दूसरी रोटी बनाई थी इसे हम इसे कवर कर देंगे और इसे अच्छे से इसे जोड़ देंगे। हम यहाँ पे फोक का प्रयोग करेंगे, जिससे कि हमारी रोटी अच्छे से एक दूसरे से चिपक जाएगी। अब हम एक तवा लेंगे, जिसे हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। जब हमारा तवा हल्का से गर्म हो जाएगा तो हम इसके ऊपर अपना पराठा डाल देंगे। हम गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे, जिससे कि हमारा पराठा अच्छे से अंदर तक सिक के आएगा। जब हमारा पराठा दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हम उसे प्लेट पर निकाल लेंगे। और इस तरह से हमारा Domino's Pizza बनकर तैयार है। तो आपने देखा ना, ये कितना आसानी से घर पे बनाया जा सकता है। आप इसे बच्चों को देंगे तो वह पहचान भी नहीं पाएंगे ये डोमिनोज का है या घर का बना हुआ पराठा है। अब हम pizza कटर की सहायता से इसके 4 पीसेस कर लेंगे और इस तरह से हमारे डोमिनोज स्टाइल pizza paratha बनकर तैयार है। आप इस पराठे को अपने घर पे एक बार जरूर ट्राई करें और हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपका pizza paratha कैसा बना है। अगर आपको ये हमारी रेसिपीज पसंद आती है तो आप हमारे चैनल आपकी फूडी किचन को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं। आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड कमेंट करें। धन्यवाद।